अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात zulekhas kitchen से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा पार्टियों वाला chicken starter. अब आप चाहें तो इसे घर पर दावत करें और बनाएं बढ़िया सी बड़ी क्वांटिटी में। बड़े बच्चे बूढ़े बहुत ही शौक से खाएंगे, आपका नाम लेते नहीं थकेंगे क्या बनाया आज आपने, बढ़िया मज़ा आ गया। इस तरीके का आज का स्टार्टर है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आज का हमारा दावतों वाला कहिए, पार्टी वाला कहिए chicken starter, जिसे आप butter garlic chicken starter भी कह सकते हैं। चलिए बनाते हैं। यहाँ पर सबसे पहले इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट जो मैं ले रही हूँ वो है 700 ग्राम चिकन बोनलेस। चर्बी निकाल लीजिए, 2-3 पानी से धो के नितारने के लिए छन्नी के ऊपर 10-15 मिनट के लिए साइड पर रख दीजिएगा। और इसकी देखिए आप देख सकते हैं मैंने चर्बी निकालने के बाद बोटियाँ छोटी रखी हैं क्योंकि जल्दी गल जाएगी। अब इसके अंदर डाल दीजिए नमक आधा छोटे चाय का चम्मच, आधा छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, डेढ़ छोटे चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, और यहाँ पर मैं डाल देती हूँ कॉर्नफ्लावर, लेकिन आपके पास कॉर्नफ्लावर ना हो तो आप मैदा डाल सकते हैं। कॉर्नस्टार्च कॉर्नफ्लावर एक ही होता है। यहाँ 3 टेबलस्पून मैंने कॉर्नफ्लावर भरकर डाला है। इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे ढक कर आधे पौने घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए मैरिनेट होने। जब आधा पौना घंटा हो जाएगा आगे का प्रोसीजर तब करेंगे। छोटे छोटे 20 लहसुन है, इसे चॉपर में डालकर बहुत अच्छे से बारीक चॉप कर लीजिए या हाथों की मदद से काट लीजिए बारीक और इसे साइड पर रख दीजिए। अब तकरीबन आधा पौना घंटा हो चुका है। एक फ्राई पैन के अंदर तेल डाल दीजिए, थोड़ा सा ज़्यादा ही डालिएगा तेल, और इसे फास्ट आंच पर गर्म हो जाने दीजिए। जब अच्छा गर्म हो जाए तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर हमारी ये जो चिकन है ये सारी डाल दीजिए। अब बेशक आप देख सकते हैं मेरा पैन कितना बड़ा है, तब भी पूरी एक साथ मैं चिकन नहीं डाल रही हूँ। 700 ग्राम चिकन है तो मैं बैचेस, दो बैचेस के अंदर ये चिकन को फ्राई करूंगी। जब सारी चिकन आप डाल दें, इन्हें फास्ट आंच पर तकरीबन 5-6 मिनट तक पकने दीजिए। जब 5-6 मिनट हो जाए तो चूल्हे को आप उतना ही रख सकते हैं या फिर मीडियम आंच कर दीजिए और पलट दीजिए। मैंने मीडियम आंच कर दिया और इन सारों को मैं पलट देती हूँ। पलटने के बाद भी तकरीबन मैं 4-5 मिनट तक पकाऊंगी। तो टोटल 9-10 मिनट में मैं पूरी तरीके से चिकन गल भी जाएगी और दोनों ओर से अच्छे लाइट गोल्डन ब्राउन स्पॉट्स भी आ जाएंगे, तो अच्छी क्रिस्पी भी हो जाएगी और चिकन गल भी जाएगी। तो चलिए मैंने सारी पलट ली और तकरीबन 4-5 मिनट और मैं इसे पका लेती हूँ मीडियम आंच पर। चलिए तकरीबन 4-5 मिनट हो चुकी है। तो यहाँ पर मैंने लास्ट आधा मिनट है ना फास्ट आंच पर थोड़ा सा उलट पलट करते हुए थोड़े से और ज़्यादा गोल्डन स्पॉट्स आ जाए, बस उसी के लिए मैंने लास्ट 1 मिनट आधा मिनट फास्ट आंच पर रखा था, बट आप चाहें तो मीडियम पर भी रख सकते हैं। चलिए ये हो चुकी है, मैं इन्हें सारों को निकाल लेती हूँ। नितार नितार कर निकालिएगा ये सारे चिकन के पीसेस को और इसी तरीके से सेकंड बैच भी फ्राई कर लीजिए।
तो ये आप देख सकते हैं बढ़िया सा बैचेस के अंदर फ्राई हो गए हैं और सुनहरी कलर भी आ गया है, आप देख सकते हैं। मैं एक तोड़कर दिखा देती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाअल्लाह क्रिस्पी है और सॉफ्ट है और बहुत ही डिलीशियस है। आप ऐसे ही इसे खा सकते हैं। मेरे तो चलते फिरते कितने खवा भी गए हैं वो वाले। चलिए उसे साइड पर रख देते हैं। अब एक फ्राई पैन के अंदर दो टेबल स्पून जितना वही तेल डालिए जिसमें आपने चिकन फ्राई की थी और 50 ग्राम मक्खन यानी कि बटर डालकर इसे फास्ट आंच पर मेल्ट कर लीजिए। अच्छा मेल्ट हो जाए तो यहाँ पर जो लहसुन मैंने बारीक काट कर डाला था ये सारा डाल देती हूँ इसके अंदर और इसे डालकर तकरीबन एक मिनट तक फास्ट आंच पर फ्राई कीजिए। आप बार बार चलाते रहिएगा, लहसुन को लाल नहीं करना है। हाँ चलिए अब जब एक मिनट हो जाता है तो प्याज डाल दीजिए। एक छोटी सी प्याज थी मैंने इसे बारीक काट कर डाला यानी कि छुंदा करके डाला और इसे भी डाल दीजिए। फास्ट आंच पर एक मिनट तक फ्राई कीजिए। जब एक मिनट हो जाए तो प्याज सॉफ्ट हो जाएगी तो यहाँ पर तीन चार हरी मिर्चियों को बारीक काट कर डाल दीजिए और इसे आधे मिनट तक फ्राई कीजिए सो that जो हमारे तेल के अंदर ये मिर्चियों का फ्लेवर आएगा ना, ज़्यादा स्पाइसी नहीं होती है वैसे ये वाली रेसिपी। हाँ, चूल्हा मैंने कर दिया स्लो आंच और यहाँ पर भरकर एक टेबल स्पून जितना मैंने कॉर्न स्टार्च यानी कि कॉर्नफ्लावर डाल दिया है। आप चाहें तो मैदा डाल सकते हैं। चूल्हा स्लो पर है और आधे पौने मिनट तक इसे फ्राई कीजिए। जब आधा पौना मिनट हो जाए तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ आधा कप पानी। आधा कप पानी डालने के बाद यहाँ पर आधे नींबू को निचोड़ कर डाल दीजिए। बहुत अच्छे से बिज्जे नहीं जाने चाहिए, इस तरीके से डालिएगा। और हाँ, चूल्हा स्लो पर है, आप देख सकते हैं मुझे पानी थोड़ा सा कम लग रहा है तो यहाँ पर मैं वन फोर्थ यानी कि पाव कप और पानी डाल रही हूँ और इसे डाल दीजिए और इसे स्लो या फिर मीडियम आंच पर थोड़ा सा उबाल आ जाने दीजिए। जब थोड़ा उबाल आ जाए उसी के दरमियान में है ना चुटकी भर नमक डाल दीजिए, क्योंकि हमने नमक तो डाला ही नहीं है। कॉर्नफ्लावर के भाग का ये जो पानी डाल रहे हैं तो नमक चाहिएगा ना। अब मुझे थोड़ा सा कम लगा तो मैंने और ज़्यादा डाल दिया है। अब आप आपके हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। आप देख सकते हैं अच्छा खासा इसमें थोड़ा सा उबाल आने लगा है। चूल्हा अभी भी मैंने स्लो पे रखा है, आप चाहें तो मीडियम कर सकते हैं। चलिए तकरीबन अब मैंने चूल्हा मीडियम कर दिया है। जब अच्छा खासा उबाल आ जाने लगे तो चिकन जो साइड पर रखी है पकी हुई ये सारी डाल दीजिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर और इसे बार बार चलाते रहिए और इसे तकरीबन चार पाँच मिनट तक पका लीजिए। तब तक पकाएं जब तक है ना ये ऑल द मोस्ट ये जो हमारा जो पानी डाला हुआ है ना ये सारा सूख नहीं जाता। जब तकरीबन चार पाँच मिनट के अंदर जब दो ढाई मिनट हो जाए ना तब आपने डालना है। तकरीबन यहाँ पर दो ढाई मिनट हो चुकी है, बट इसी समय <laughs> अरफात आ गए और उनसे रहा नहीं गया और वो इतने उतावले हो रहे टेस्ट करने के लिए कि उन्होंने एक खा ली है। आपकी भी फैमिली में ऐसा होता है कि आपके पकाते पकाते ही बीच बीच में खाया जाता है, तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। चलिए तीन मिनट हो चुकी है तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ आधा छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर और इसे भी डालकर मिक्स कर लीजिए। थोड़ी सी कोतमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए और टोटल पाँच मिनट आपने पकाना है। मतलब दो तीन मिनट के बाद आप ये जो काली मिर्चों का पाउडर डाल दीजिए, कोथमीर डाल दीजिए और उसके आगे फिर से दो ढाई मिनट पका लीजिए। तो टोटल पाँच मिनट हो जाएंगे। तब तक एकदम अच्छा ड्राई हो जाएगा और आप देखेंगे कि तेल और जो मक्खन डाला है वो छूटने लगेगा। चूल्हे को कर दीजिएगा बंद। ये बन गया हमारा बढ़िया सा ज़बरदस्त Chicken starter कहिए, पार्टियों वाला स्टार्टर कहिए, दावतों वाला स्टार्टर कहिए, या फिर आप Butter Garlic chicken कहिए, ड्राई वाला मज़ेदार सा बन गया है और मैं इसे सर्व कर रही हूँ। अब आप डिश आउट किसी में भी कर सकते हैं। वैसे मुझे लगा था तीन में आ जाएगी <laughs> लेकिन तीन में नहीं आ रही है, तो मैं चलो इसी में ही डाल देती हूँ एक्स्ट्रा और तीसरी वाली वो जो है प्याली हटा देती हूँ। और इसे आप चाहें तो पैक करके एकदम रख सकते हैं, किसी को सर्व भी करना है, किसी को भेजना है रमज़ान के अंदर एज अ इफ्तारी भी तो आप भेज सकते हैं, इसे ढक कर भेज दीजिएगा। चलिए अब इसके ऊपर खूब सारी बारीक कटी हुई कोतमीर यानी कि हरा धनिया मैं डालती हूँ और बढ़िया सी बहुत ही लजीज है, आप देख सकते हो और माशाल्लाह क्या टेस्ट है, मैंने एक खाया अभी। अच्छा, वैसे मैंने चिकन चिल्ली की स्टार्टर की रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड की है, आप लोग के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। और इसी तरीके से खूब सारे स्टार्टर्स की वैसे मैंने चैनल पर रेसिपीज़ बनाई है, सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है। ज़्यादा ये वाली रेसिपी में स्पाइस होता नहीं और बहुत झटपट बन जाती है, तो स्पाइस अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा। वैसे ये रेसिपी ज़्यादा स्पाइसी नहीं है, तो आप रमज़ान के वक्त बनाकर भी इसे इफ्तार में सर्व कर सकते हैं, बहुत मज़ा आएगा आपको खाकर। चलिए, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो बनता है, लाइक कर दीजिए इस वाले वीडियो को। उससे ज़्यादा अच्छी लगी हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी और आपने बनाई है तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।